तो गाइस सुवावत है आपका हमारे टेक्णो आरब में और लेके आगया हमें आज आपके लिए गर्मागरम टेक न्यूस और आज के टेक्णूस गाइस काफ़ी गर्मागरम होने वाली है और गाइस आपको मेरी टेक्णूस और वीडियो कैसे लगते हैं आप मुझे कमेट स आज में कहा है दा नेक्ट पोको इस कमिंग तो जिससे यह पता चला की कंपनी अप्राइक निया स्मार्टफून लॉंच करने वाले इसी मंत इंडिया में जो कि पोको एक्टू प्रो या फिर पूको एक्टू प्रो हो सकता है और इसी के साथ कंपनी आपना जो पॉप बड पोको पोबबर्ड उसको भी लॉंच करेगी पाकि देखते हैं कमपनी इसी मंत किस तारीक को लॉंच करती है बाकि जैसे इसे और को न्यूज आएगी तो मैं आपको बता तो कई दूसरे ख़पर की बात करतो तो शामी की तरफ से और शामी ने मी बेंट 5 से रिलेटेड वी पोटो क्लिक कर सकते हो वह भी ऑटोमेटिक ली जो कि किसी भी सारे बैंड में आपको यह जो फीचर वह देखने को नहीं मिलता है इसपेसली मी बेंट 5 में यह फीचर दिया गया है और मीबेंट 5 में पाच स्पोर्ड मोड दिये गया है साथी में आपको योगा फीचर भी स्पोर्ड दिया गया जो कि एक बहुत अच्छी बात है और कंपनी 11 जून को चाहिना में लॉंच करेगी तभी पता चलेगा प्राइज का होने वाली है बाकि एक्सपेक्टेट प्राइज यहीं बताई जारी कि 2000 के अंदर में कंपनी से लॉंच कर सकती है बाकि देखते हैं इंडिया के BI certification पेज पर लिस्ट हो चुके हैं और इनको BI certification मिल चुका है तो जिससे यह कर्फोर्म हो रहा है कि यह तीनों जो डिवाइज है वो इंडिया में इसी मंत बहुत ही ज़द लॉंच होने वाला है और रियल्मी X3 जो डिवाइज है उसको Google Play Console पर भी लिस्ट किया जा चुका है और इससे रिलेटर कुछ इस स्पेसिपियोशन भी आ चुकी है रियल्मी X3 में आपको फूल HD प्लस डिस्पे दिया गया है सूपर एमुलेड होगा कि एमुलेड होगा वो तो अभी तक पता नहीं चला है और बात करें प्रोशेसर की तो इसमें आपको स्नेप कंपनी इंडिया में लॉंच कर सकती है बाकि देखते हैं कंपनी से कब लॉंच करेगी और क्या प्राइस डेट निकल के आती है मैं आपको बता दूंगा तो गूगल ने रिमूब चाहिना एप को प्लेश्टोर से रिमूब कर दिया है यह तो ऐसी बात होगी कि दूसरी ले दिवाइस के अंदर जो चैनीज एप है उसको स्कैन करता था और अटोमेटिकली डिलिट कर देता था तो गूगल का पॉलिसी यह कहता है कि वह जब भी प्लेश्टोर से कोई डाउनलोड करें तो वह एप यूजर के डिवाइस के सेटिंग को चिरचार करता था तो जिस कार चैनी 17 जून को इंडिया में लॉंच करने वाली है और इन दोनों डिवाइस में आपको स्नैप्डगन 865 वाल चिपसेट दिया गया है और यह दोनों डिवाइस 5G डिवाइस है और कल सुबह में इससे रिलेटेड वीडियो बनाने वालो तो जरूर से वीडियो में आपको सब्सक्राइब करते हैं और इस बार यह जो आपको 12GB तक का रेम देखने को मिलेगा और साते में यह एंडुड 10 पर रन करेगा मतलब इसमें आपको एंडुड 10 दिया गया है बाकि इससे रिलेटेड क्या स्पेसिफिविक्शन होगी यह तो आभी तक आई नहीं है और क्या 865 वाल जो प्रोजेजर वह आपके इसमें देखने को मिल सकता है बाकि देखते हैं इसके रेटेर जैसे और कोई न्यूज आती है तो मैं आपको बता दूँगा तो गया साथ नमर वली खबर की बात करतो अर्विंद केजिरिवाल जो की दिल्ली के चीप मिनिस्टर है उन्ह पकड़ाएं कितनों को नहीं पकड़ाएं वह सारे आप इसमें लाइब टैम देख सकते हो असाथी में यह जो हस्पीटल आपके घर के आसपास के को भी भी हस्पीटल हो चाहिए वह प्राइवेट हो या फिर गॉबर्मेंट हो वह कितनी दूरी पर कितने डिस्टेंस में व खबर की बात कर तो फेस्बूक की तरब से और फेस्बूक एक नया फीचर जल्दी रोलाट करने वाला है जिसका नाम उन्होंने मैनेज अक्टिविटी फीचर रखा है और यह जो फीचर है बेसिकली इसकी मदद से आप अपनी पुराने पोस्ट है उसको हाइड कर सकते हो आपके अलाबा वो जो पोस्ट है वो कोई देख नहीं पाएगा मतलब फेस्बूक पे सेव रहेगा और हाइड रहेगा सिर्फ आप ही देख सकते हो और यह जो फीचर है यह फेस्बूक एप और फेस्बूक लाइट एप उन दोनों के लिए कंपनी रोलाट करेगी और फेस यह जो फीचर है वो आ जाता है तो मैं आपको बता दूंगा तो लेनोव की तरब से लेनोव लिजन गेमिंग स्मार्टफोन को लिश्ट किया गया है और इसका जो सिंगल को इसको रहा है वो 914 आया है और मल्टी को इसकोर जो आया है वो 3370 आया है और कुछ और बाकी क्या-क्या स्पेक्स होंगे उसके रिलेटर आप तो कोई न्यूस नहीं आई यह बहुत दिनों बाद लिजन गेमिंग फोन से रिलेटर कोई निउस आई है बाकी देखते हैं कंपनी से कब लांच करती है और किस प्राइज में लांच करती है जैसे लांच करेगी या फिर प्राइज निगल के आएगी मैं आपको बता दूंगा तो गाइस दसनमर्वाले खबर की बात कर तो हुआवे की तरफ से अपना जो निया स्मार्टफून का डिजाइन है उसको फाइल किया है और यह दोनों स्मार्टफून का जो डिस्प्ले वो कर्व डिस्प्ले लग रहा है और यह दोनों जी स्मार्टफवन इसका रियर केमरा को डिजाइन है वह एक यह दोनों से आने वाले और यह पर क्या नेम से आएगी और कंपनी क्या करना चाहती है पोस्ट किया है और उनका कहना है कि 200 हर्ज रिफ्रेस्ट वाला डिस्पले बहुत ही जद आपको देखने को मिलेगा और वह एक IPS LCD डिस्पले होगा और कहीने कहीं मैं यह बात भी मानता हूं क्योंकि अभी तक आपको 144 वाला डिस्पले वह देखने को मिला है वह भी नूबिया देखने को मिल सकता है 200 हर्ज वला रिफ्रेस्ट बाकि आपको चाइना में लांच कर दिया और प्ले सिग के बांटी और 451 स कभी तो बात करें Bake प्लेट फॉर प्रो की प्राइज तो एड़ी बाइट फोने प्लेट फॉर इंडिया में लॉंच किया गया तो आप लोगे से पर्चेस करोंगे कि नहीं आप में कमेंट स्क्षन में बता आइप वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राब करके बलेक प्रेस कर देन सबसे पहले आपको मिल जाएगे जब हम वीडियो अप्रूट करेंगे तो काई मिलते आपको नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जैइन जै वारत इस्टी होम रहे इस्टी सेव रहे है और घर में अपना ख्याल रखिए